सो वेलकम दोस्तों स्वाकतिक बार फिर से एक नहीं वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपने मुबाइल के कंट्रोल सेंटर को लॉग कर सकते हो यानि कि दोस्तों जब भी आप अपना mobile को lock कर देते हो उसके बाद भी आगर आप अपने notification बार को नीचे करते हो तो वहाँ पर जो है आपका जो control center होता है वो जो है नीचे आ जाता है और वहाँ से जो है कोई दूसरा भी कुछ भी कर सकता है यानि कि आपका net भी चालू कर सकत है बहुत सारा कुछ कर सकता है लेकित दूस्तों आज में आपको एक कैसा तरीका बताऊंगा जिससे कि आप अपने control center को यह लोग कर पाऊगे जिससे कि आपका mobile lock होगा तो आपका कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता है यानि कि जब तो लोग खुलेगा नहीं तब तक आपका notification पाइनल भी नहीं open होगा तो चलिए दूस्तों कैसे करना है इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो यहां पर आपको notification control center पर lock लगाने के लिए यानि कि यह जो दिख रहा है आपको इसको lock phone होने पर lock लगाने के लिए इस पर क्या करना पड़ेगा मै मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो दोस्तों इसके लिए आपको पने mobile की setting को open कर लेना है और setting को open करने के बाद आपको search bar में यहाँ पर notification को लिख देना है notification जैसे लिखोगे तो आपको नीच आगे लिख देना है said जैसे notification said लिखोगे तो यहाँ पर आपको एक option मिल कर दोगे तो आप देखना मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर मैं कर दता हूँ लोग अपने phone को और लोग करने के बाद मैं फिर से open करता हूँ तो यहाँ पर देखिए आप मेरा notification पैनल कुछ भी नहीं आ रहा है यानि कि control center भी नहीं हो रहा है कुछ भी नहीं होगा जब तो आपके mobile से कोई भी नेट या फिर होट इसपोर्ड को on नहीं कर सकता है तो अगर वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को like जरू करना और चैनल को subscribe जरू कर देना